Breast cancer आज के डेट में फीमेल्स में बहुत ही तेजी से फैल रहा है और ये उनके मौत का कुछ सबसे बड़े कारणों में से एक भी है। ब्रेस्ट कैंसर को समझने से पहले एक छोटा सा ओवरव्यू लेंगे ब्रेस्ट की संरचना का। ब्रेस्ट के अंदर में कुछ लोब्यूल्स होते हैं जिनमें दूध का निर्माण होता है। ये एक पतले से डक्ट से जुड़े रहते हैं जो आकर निपल पे मिलता है। ये रहा एक बहुत ही साधारण सा ओवरव्यू ब्रेस्ट का। अब आप ये बात जानते ही होंगे कि किसी भी व्यक्ति को कैंसर तब होता है जब उसके डीएनए में म्यूटेशन हो जाए। डीएनए वो सिग्नल ही न दे पाए सेल्स को जिससे वो समय आने पर मर सकें। और डीएनए में म्यूटेशन कैसे होता है? कार्सिनोजेनिक एलिमेंट के संपर्क में आने से, रेडिएशन के संपर्क में आने से, गलत दिनचर्या जीने से, इन सब चीजों से डीएनए में म्यूटेशन हो सकता है। देखिए, ब्रेस्ट कैंसर के मामले में ब्रेस्ट कैंसर भी कई प्रकार का होता है। जितने भी प्रकार के ब्रेस्ट कैंसर हैं उसमें से 70 से 80% ब्रेस्ट कैंसर अगर किसी महिला को होता है तो वो होता है उसके इस डक्ट में जो कि लोब्यूल से जुड़ा रहता है और निपल पे आकर खुलता है। और चूंकि ब्रेस्ट में बहुत सारे लिम्फ नोड्स भी होते हैं, पूरे लिम्फेटिक वेसल्स की जाल बिछी रहती है, इसीलिए यहाँ से कैंसर सेल्स माइग्रेट होकर पूरी बॉडी में भी फैलते हैं, इसीलिए इसे Invasive Ductal Carcinoma के नाम से हम लोग जानते हैं। दूसरे नंबर पर लगभग 10 से 15% कैंसर किसी भी फीमेल को हो सकता है तो वो है इस लोब्यूल में होने वाला कैंसर। ये बहुत ज्यादा कॉमन तो नहीं है, पर यहाँ से भी कैंसर सेल माइग्रेट होकर पूरे शरीर भर में फैल सकते हैं, इसीलिए इसे भी Invasive लोब्यूलर कार्सिनोमा के नाम से जानते हैं। तीसरे प्रकार से किसी फीमेल को कैंसर हो सकता है उसके स्किन पर, जब कैंसर सेल माइग्रेट होकर ब्रेस्ट स्किन पर आते हैं और स्किन पर इन्फ्लेमेशन होता है, संतरे के छिलके की तरह डिम्पल्स बन जाते हैं, जिसे कहते हैं इन्फ्लेमेटरी ब्रेस्ट कार्सिनोमा। चौथे तरीके से ब्रेस्ट कैंसर किसी फीमेल को होता है वो तब जब ब्रेस्ट के सेल्स पर ना तो एस्ट्रोजन के, ना ही प्रोजेस्टेरॉन के और ना ही एक स्पेशल प्रोटीन HER2 के कोई भी प्रोटीन सेल्स में पाए ही नहीं जाते हैं और एक खास प्रकार का प्रोटीन आ जाता है कैंसर सेल पर जिसके वजह से इम्यून सेल्स इन्हें किल भी नहीं कर पाते हैं। इस प्रकार के ब्रेस्ट में होने वाले कैंसर को ट्रिपल नेगेटिव ब्रेस्ट कैंसर के नाम से हम लोग जानते हैं। और एक ज्यादा अग्रेसिव टाइप जिसे कहते हैं मेडुलरी कार्सिनोमा, जिसमें लार्जर कैंसर सेल्स इन्वॉल्व होने लगते हैं, ये ज्यादा खतरनाक होता है। अब इसे डायग्नोज कैसे करते हैं? इसे मैमोग्राफी, एक्सरे और एमआरआई जैसे चीजों से डायग्नोज करते हैं। और ये किन किन कारणों से हो सकता है, जैसे मैंने आपको बताया जेनेटिक्स से, घर में किसी को है तो, तो बहुत हद तक चांसेस हैं कि घर में और लोगों को भी हो। जो औरतें 30 के बाद मदर बनती हैं या फिर वो औरतें जो बहुत ज़्यादा ब्रेस्ट फीड नहीं करती हैं, कार्सिनोजेनिक एजेंट्स के संपर्क में आने से, रेडिएशन के संपर्क में आने से और बैड लाइफस्टाइल की वजह से। इलाज इसका कई स्टेजेस में होता है, वो केवल एक एक्सपर्ट ही बता सकता है। इसमें ब्रेस्ट को या तो काट के निकाला जा सकता है या स्पेसिफिक पोर्शन को या फिर लिम्फ नोड्स को जैसा डॉक्टर ज़रूरी समझता है उसी अनुसार सर्जरी के थ्रू इसका इलाज भी किया जा सकता है। बट वो सारी बातें आपको केवल एक एक्सपर्ट ही बता सकता है।